नमस्कार दोस्तों, मैं प्रिया सैनी और आपका मेरे चैनल Journey of Aim में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आपके लिए शिक्षक दिवस पर एक भाषण लेकर आई हूँ। जैसे कि हम सभी जानते हैं कि जो हमारा शिक्षक दिवस है, teacher's day है, वो आने वाला है। तो उसी के उपलक्ष्य में हर कॉलेजेस में, हर स्कूल्स में, कोचिंग इंस्टीट्यूट में तो अलग-अलग तरह के प्रोग्राम होते हैं, जिसमें कई तरह के डांसेस या शिक्षकों के लिए बहुत सारी चीज़ें प्रस्तुत की जाती हैं। तो कई बच्चे उसमें स्पीच बोलते हैं। मेरा मानना है कि यदि आप शिक्षक के बारे में कुछ दो शब्द अपनी तरफ से कहते हैं तो यही उनकी सबसे बड़ी गुरु दक्षिणा होती है। ये हमारे दिल से दिया गया सम्मान होता है। तो आप ये भाषण बोल सकते हैं या आप कोई स्पीच बोल सकते हैं जिससे उन्हें बहुत अच्छा महसूस होता है, उन्हें एक सम्मान मिलता है। तो उसी को देखते हुए मैंने ये स्पीच तैयार की है। अगर दोस्तों आपको ये स्पीच अच्छी लगती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मुझे आपका बस इतना ही सपोर्ट चाहिए। और साथ में आप बेल आइकन भी प्रेस कीजिएगा। इससे क्या होगा दोस्तों कि जो भी मैं न्यू वीडियो अपडेट करूंगी या अपलोड करूंगी तो आपको उसका नोटिफिकेशन आ जाएगा। इससे आपकी कोई भी वीडियो मिस नहीं होगी, क्योंकि जो भी मैं ऐसे या स्पीच डालती हूँ वो सब आपके मतलब फ्यूचर से, फ्यूचर में वो आ सकते हैं, सभी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स होते हैं। तो चलिए देखते हैं शिक्षक दिवस पर भाषण जो मैंने आज लिखा है। गुरुर् ब्रह्मा गुरुर् विष्णु गुरुर् देवो महेश्वरा गुरुर् साक्षात परम ब्रह्म तस्मै श्री गुरुवे नमः, तस्मै श्री गुरुवे नमः। ऐसे आप इसकी शुरुआत कर सकते हैं। माननीय मुख्य अतिथि, आदरणीय शिक्षक वर्ग और मेरे प्यारे सहपाठियों, जैसे कि हम सब जानते हैं कि हम शिक्षक दिवस का जश्न मनाने के लिए यहाँ एकत्रित हुए हैं। इसी उपलक्ष्य में आज मैं शिक्षक के महत्व पर एक भाषण प्रस्तुत करने जा रही हूँ। मेरी आपसे विनती है कि कृपया कर आप भाषण को ध्यानपूर्वक सुनें। शिक्षक हमारे जीवन की एक वह नींव है जिस पर हमारा पूरा भविष्य टिका होता है। जैसे कि कहा गया है कि एक अच्छा शिक्षक एक मोमबत्ती की तरह होता है जो खुद प्रव-, प्रज्वलित मतलब जलकर होकर दूसरों को रास्ता दिखाता है। शिक्षक का हर किसी व्यक्ति के जीवन में बड़ा महत्व है। आज हम जो भी हैं सब एक शिक्षक के बताए हुए ज्ञान से हैं। इस धरती पर माँ के बाद दूसरा दर्जा शिक्षक को दिया जाता है। इस दिवस पर अलग-अलग देशों में अलग-अलग दिन मनाया जाता है। भारत में 5 सितंबर को यह दिवस मनाते हैं।
क्योंकि इस दिन हमारे पूर्व राष्ट्रपति डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन जी का जन्मदिन होता है। अतः उन्हें सम्मान और श्रद्धांजलि देने के लिए यह दिवस मनाया जाता है। अब आपके मन में एक प्रश्न उठ रहा होगा कि सिर्फ इन्हीं के जन्मदिन पर क्यों शिक्षक दिवस मनाते हैं? तो डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन सबसे पहले एक शिक्षक थे और शिक्षा के प्रति उनका बहुत गहरी सोच व विश्वास था। वह सभी के लिए एक मिसाल हैं। वह चाहते थे कि मेरा जन्मदिन शिक्षक दिवस के नाम से जाना जाए, सभी शिक्षकों को सम्मान दिया जाए कि उनका हमारे जीवन में क्या महत्व रहा है। तो उन्हें यह महसूस कराने के लिए इनका जन्मदिन हम मनाते हैं, क्योंकि कहा गया है कि तो ऐसे आप बीच में कोटेशन बोलेंगे तो वो बहुत अट्रैक्टिव लगता है। समाज को वह जागरूक बनाता है, माँ-बाप को विश्वास दिलाता है, बिना कोई रिश्ते के अपना बनाता है, शिक्षक ही जीवन जीना सिखाता है। तो ये चीज़ आप लिख सकते हैं। हमारे माता-पिता हमें जन्म देते हैं, शिक्षक हमें सही और गलत का फ़र्क बताकर हमारे चरित्र का निर्माण करते हैं और हमारे भविष्य को उज्जवल बनाते हैं। जिस प्रकार हमारे शरीर को भोजन की आवश्यकता होती है, उसी प्रकार हमें जीवन में आगे बढ़ने और ऊंचाइयों को हासिल करने के लिए शिक्षा की ज़रूरत भी होती है। और एक शिक्षक ही वह व्यक्ति है जो निस्वार्थ भाव से शिक्षा प्रदान करता है, जो एक छात्र के अंधकार में जीवन को प्रकाश रूपी मार्ग प्रदान करता है। गुरु के महत्व का बखान तो महाकवियों ने भी किया है, जैसे कि कबीरदास जी कहते हैं, गुरु गोविंद दोहू खड़े काके लागू पाए, बलिहारी गुरु आपने गोविंद दियो मिलाए। इसका मतलब क्या है? तो अर्थात जब आपके सामने गुरु और भगवान दोनों ही खड़े हों तो आप सर्वप्रथम किसे प्रणाम करेंगे? तो गुरु ही आपको गोविंद अर्थात भगवान तक पहुंचाने का मार्ग प्रशस्त करता है। प्रशस्त मतलब दिखाता है, अर्थात गुरु महान है। तो सबसे पहले हम गुरु को प्रणाम करना चाहिए। इसके बाद अतः अंत में मैं बस यही कहना चाहूँगी कि शिक्षक ही वो व्यक्ति है जो बंजर धरती में बीज उगा सकता है तथा फिर से उसे हरियाली में परिवर्तित कर सकता है। मतलब जिस धरती पर कभी फसल नहीं उग सकती थी तो शिक्षक ही एक वो व्यक्ति है जिस पर हरियाली फिर से उगा सकता है। तो अगर आप ऐसे मुहावरों का अपने स्पीच में या अपने निबंध में इस्तेमाल करते हैं बच्चों, तो वो बहुत ही अट्रैक्टिव लगता है। गुरु का सम्मान ही गुरु की सबसे बड़ी दक्षिणा होती है। तो अंत में मैं अपनी वाणी को विराम देते हुए बस यही कहना चाहूँगी कि ना तारीफ के शब्दों की है उसको चाहत, ना महंगे उपहारों से होती है उसकी इबादत। उसे मिलती है तब ही शांति जब विश्व में फैली हो उसके शिष्य की कांति। मतलब उसके शिष्य की जो जय जयकार है, उसके पढ़ाए हुए बच्चे की जो जय जयकार है, वो पूरा विश्व करता है, तो तभी एक गुरु को उसकी गुरु दक्षिणा मिल जाती है। तो आप इस तरह ये स्पीच बोल सकते हैं, ये बहुत अट्रैक्टिव लगेगी। मैं मुझे मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको ये बहुत पसंद आई होगी। और बच्चों, अगर आपको किसी भी टॉपिक पर स्पीच, ऐसे या कोटेशंस चाहिए तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। मैं आपकी हंड्रेड परसेंट हेल्प करने की कोशिश करूँगी। तब तक के लिए धन्यवाद। बस आपसे मेरी यही रिक्वेस्ट है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद।